नमस्कार मैं डॉक्टर विपिन वंसल वास्तो कंसलिकेंट आज जो विशे मैं आपके साथ लेकर आया हूँ वो है प्लांट्स पोधे आपको अपने घर के अंदर किस दिशा में लगाने चाहिए आपके घर के नौर्थ में इस्ट में नौर्थ इस्ट में खाली जगह है तो वहां पर आप अपने घर के अंदर पोधे लगा सकते हैं और वास्तु शास्तर के नुपसा जमीन के अंदर आपको अपने घर के किस दिशा में लगाने चाहिए मेरी वीडियो का दिखीएगा सुनियागा और समझेगा आपका घर किसी भी दिशा का है हमेशे ही जमीन के अंदर पोधे कहा लगाने चाहिए कaggi नौर्थ सेंटर यान उत्तर दिशा के मध्यवाग से इस्षान कौन होते हुए और इस दिशा में आ अपने घर के अंदर जमीन में पोधे लगा सकते हैं यहां पर इस दिशा में पोधे लगा तेसमें हमेशे धेन रखना आपने यहां कि जमीन का लेवल जो आपका ओपन एरिया है उसके लेवल से नीचा होना चाहिए आपने लॉन बनाना है तो लॉन भी नौर्थ नौर्थिस्ट और इस जोन में ही आप अपना लॉन बना सकते हैं यह धिशा हमेशा ही ठंडी रहती है नमि पसंदती आ है जब हम यहां पेण बनाते हैं नहिके हर दूसरे दिन पधो घास बनी देना पडता है और जब नॉर्थिस्ट में पानी आता है तो वो हिस्सा हमीशा ही गिला रहता है, नरुम रहता है ठंडा रहता है जब भी ए एरिया ठंडा होता है तो घर के अंदर खुशाली ले का रहता है तो इसलिए हमेशा ध्यान रखें जब भी आप अपने यहाँ पर पौदे लगाएं तो जमीन के अंदर नौर्थ, नौर्थिस्ट और इस जोन में ही लगाने चाहिए आपने अपने पर गंले रखने हैं तो मैं कहूंगा कि इहां पर नॉर्थ-ईष जोन में छोटे छोटे घंले रख सकते हैं लेकिन उनकी क्वांटिटी ज्यादा नहीं होनी चाहिए हर घर के अंदर तुल्सी जी रखी जाती है उसके लिए एक छोटा सा गंला रखिये आपके तो एक छोटे से गम लेके अंदर आप अपने घर के नौर्थ इस्ट कॉर्णर में यानि इशान कोने में तुलसी जी डख सकते हैं मैंने अपनी इस वीडियो में आपको बताया कि प्लांट्स आपको अपने घर की किस दिशा में लगाने चाहिए सबसे बेस्ट दिशा है जमीन के अंदर प्लांट्स लगाना पौधे लगाना उसके लिए दिशा में आपको बताईए कि इस दिशा में आप अपने यहां पर प्लांट्स लगा सकते हैं लॉन बना सकते हैं घास लगा सकते हैं बस ये धियान रखना है कि वहां का जमीन का बना सकते हैं यह भी आपके लिए फाइदे बंद रहेगा इसके अलावा आप अपने घर की किसी और दिशा में किचन गार्डन बनाते हैं तो उसका हमेशे ही आपको नुकसान मिलेगा तकलिफ मिलेगी आप मेरी वीडियो को दिहान से देखें सुने समझे और विचार करें आ मैंने अपने यूटूब चैनल पर लगभग 500 वीडियो अपलोड की हुई है आप मेरी वो सभी वीडियो देखकर भी अपने समस्याओं का समधान खुद कर सकते हैं आप अपने यहां पर बदलाव करने से पहले कई बार सोचे समझे और विचार करें आपको लगता है कि वी विश्व पर चर्चा करेंगे तब तक के लिए नमस्कार